हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। तो Macro economics के जितने भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज बन सकते हैं, 40 क्वेश्चंस मैंने रखे हैं इसके अंदर। हर एक चैप्टर से पूरी की पूरी Macro economics के इंपॉर्टेंट से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जामिनेशन में चांसेस सबसे ज्यादा है आने के वो बताए हैं। उम्मीद करता हूं कि वीडियो एंड तक देखोगे तो काफी कुछ सीखने को मिलेगा। फटाफट स्टार्ट करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 1। और हाँ, अगर आपको ऐसे ही और वीडियोस चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख लेना, आपको मैक्रो के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आ सकते हैं एग्जामिनेशन में। मैंने सिर्फ 13 क्वेश्चन रखे हैं जिसे पढ़कर आप आराम से पास हो सकते हो, और 25 ऐसे क्वेश्चन जिसे पढ़ के आप 40 आउट ऑफ 40 मार्क्स लेके आ सकते हो। इंडियन इकोनॉमी के और एमसीक्यूज के सारे न्यूमेरिकल सब कुछ मैंने कवर कर रखा है। जिस दिन से अकाउंट्स का पेपर स्टार्ट हुआ है मैंने कंटिन्यू आप लोगों के लिए डेली मल्टीपल वीडियो डिलीवर किया है। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन है, सबसे पहला क्वेश्चन चेक करते हैं। स्टॉक इज, आप फटाफट बता दो स्टॉक जो है वो कैसा कॉन्सेप्ट है। चलो फटाफट जल्दी से बताओ, स्टॉक इज अ क्या होता है बताओ, स्टैटिक कॉन्सेप्ट। स्टॉक और फ्लो का डिफरेंस है उसमें आप ध्यान रखना, जो स्टॉक होता है वो स्टैटिक कॉन्सेप्ट है और जो फ्लो होता है वो डायनामिक कॉन्सेप्ट होता है। स्टॉक और फ्लो का डिफरेंस पढ़ के जाना, एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। Question number 2, state the following statements true और फॉल्स। आपको बताना है कि स्टेटमेंट सही है या गलत है। मैंने सारे एमसीक्यूज यानी कि सारे के सारे MCQs, fill the blanks, 1 mark, true false, सारे क्वेश्चन रख रखे हैं। मैच द फॉलोइंग भी है इसके अंदर, तो आपको एग्जाम पैटर्न भी समझ में आ जाएगा, पूरा टॉपिक रिवीजन भी हो जाएगा, प्लस आपके एमसीक्यूज की तैयारी हो जाएगी, 1 मार्कर की तैयारी हो जाएगी। वीडियो पूरा एंड तक देखना, भरोसा रखो 40 मार्क्स देख के जाओगे, कम से भी कम 7-8 नंबर फंसेगा, और अगर सही सब कुछ सही रहा तो 10 में से 10 मार्क्स जो, जो क्वेश्चन है वो इसी वीडियो के अंदर से कवर हो जाएगा। तो पूरा एंड तक देखना, अगर सेम क्वेश्चन नहीं आए तो सेम पैटर्न में जरूर पूछेगा। आप बता दो चलो सेकंड नंबर क्वेश्चन में कि ये ट्रू है या फॉल्स है। In two sector economy total production is always equal to total consumption. Two sector economy जो आपका टोटल प्रोडक्शन है वो कंजप्शन के बराबर होता है। <coughs> तो ये बिल्कुल सही है, स्टेटमेंट ट्रू है। टू सेक्टर इकोनॉमी का पढ़ा होगा आपने, इस तरीके से बनता है, यहाँ पे हाउस होल्ड होता है, यहाँ फर्म होता है और इस तरीके से यहाँ पे फ्लो होता है। इस, इस टू सेक्टर इकोनॉमी में जितना भी प्रोडक्शन हो रहा है सारा का सारा मान लेते हैं क्या होता है, वो कंजप्शन होता है। तभी इनकम जो है वो जो है सर्कुलरली डिस्ट्रीब्यूट होता है, यानी कि सर्कुलरली फ्लो होता है उसका। Third question, coal purchase by a manufacturer, coal खरीदा है किसने, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट ने, तो ये कैसा गुड्स होगा बताओ फटाफट, कैसा होगा? This is an intermediate goods. कैसा गुड्स होता है बताओ जरा, intermediate goods. Question number 4, write one difference between depreciation and capital loss. Depre-, depreciation और कैपिटल लॉस का एक डिफरेंस बताना, लेकिन किसके बेसिस पे, प्रोविजन फॉर लॉस के बेसिस पे। तो डेप्रिसिएशन क्या होता है, जहां पे असेट में आप पहले से प्रोविजन बना लेते हो कि इसकी वैल्यू जो है कम होती चली जाएगी, तो हमें कुछ ना कुछ पैसे जोड़ने हैं इसके रिपेयर मेंटेनेंस के लिए और इसकी रिप्लेसमेंट के लिए, इसको हम लोग बोलते हैं डेप्रिसिएशन। इसके लिए प्रोविजन बनाया जाता है, यानी कि provision for loss is made for depreciation but there is no such provision in case of और कैपिटल लॉस। कैपिटल लॉस का मतलब क्या होता है, 10 लाख की मशीन 2 लाख में बेच दी, 1 लाख का लॉस हो गया, that is called capital loss. तो इसके लिए आप पहले से प्रोविजन नहीं बना सकते, जबकि डेप्रिसिएशन के लिए आप पहले से प्रोविजन बनाते हो।
आपको करेक्ट ऑप्शन जो चूज करना है, यहाँ पे एक मिस्टेक है, यहाँ पे माइनस की जगह प्लस आएगा क्वेश्चन में, ठीक है, माइनस प्लस है। आप बता रहे हैं कौन सा ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। तो मैंने आपको वीडियो बना के दे रखी नेशन की भी कन्वर्ट करने वाली, तो ऐसा क्वेश्चन एग्जामिनेशन बहुत चांस है एक पूछा जाए कोई भी एक। तो यहाँ पे बताओ जरा, नेट से ग्रॉस में प्लस करते हैं डेप, ये माइनस है तो ऑप्शन ए गलत हो गया। यहाँ पे नेट से ग्रॉस में डेप प्लस करते हैं, ठीक है। नेशनल से डोमेस्टिक में आने के लिए प्लस एन एफ आई ए, ये गलत है, माइनस एन एफ आई ए होता है। ये वाला ऑप्शन नेट से ग्रॉस में आने के लिए प्लस डेप सही है, नेशनल से डोमेस्टिक में आने के लिए माइनस एन एफ आई और ये प्लस, तो यहाँ पे ये ऑप्शन गलत हो गया, यानी सही ऑप्शन इसका सी है। चेक कर लेते हैं, नेट से ग्रॉस में आने के लिए प्लस डेप, वो समझ रहे हैं बच्चे जिनने मेरी वीडियो देखी है पहला वाला है, समझ रहे हो बात को, जिसे मैंने आपको बताया कन्वर्ट करना। डोमेस्टिक से डोमेस्टिक सेम है, कुछ नहीं करना, एफ सी से एम प्लस एन आई टी, यानी कि फिफ्थ क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट है। Question six, if there is no opening and closing stock, अगर कोई भी ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक नहीं है तो जो वैल्यू ऑफ आउटपुट है वो किसके बराबर होगा, बताओ जरा। वैल्यू ऑफ आउटपुट का फॉर्मूला क्या होता है, sales plus change in stock. अगर ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक नहीं है तो वैल्यू ऑफ आउटपुट किसके बराबर हो जाएगा बताओ, सेल्स के बराबर हो जाएगा। ओके, सेवेंथ क्वेश्चन, आपको स-, आप ना वीडियो पॉज करके खुद भी पहले आंसर बताओ, फिर देखो कि आपको मैच कर रहा है मेरे से नहीं कर रहा। उम्मीद करता हूं कि अगर आपने सारी वीडियोस देखी होंगी मेरी तो एक एक आंसर जो है आपसे वो सारे बन रहे होंगे। लाइक कर दो वीडियो अगर आपको सीखने को मिल रहा है तो, और एंड में बताना मुझे कि आपका कितना स्कोर हुआ। आप अपने आप स्कोर मुझे बताओ, आउट ऑफ 40 आपका स्कोर कितना आएगा। Is the factor income from abroad, यानी कि जो अब्रॉड से आपको फैक्टर इनकम मिल रहा है, क्या ये डोमेस्टिक इनकम में इंक्लूड होगा? बताओ क्या ये होगा? बिल्कुल नहीं होगा। क्यों? क्योंकि वो नेशनल इनकम में इंक्लूड होता है, डोमेस्टिक इनकम के अंदर एनएफआई नहीं आता, वो किसमें आता है? नेशनल इनकम में। तो डोमेस्टिक इनकम के अंदर ये चीज इंक्लूड नहीं होगी। Define reverse repo rate. Reverse repo rate किसको बोलते हैं? रिवर्स रेपो रेट वो रेट होता है जिस रेट पे कमर्शियल बैंक लोन लेती है किससे? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से। कम, सॉरी, जहां पे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया किससे लोन लेती है? कमर्शियल बैंक से। वैसे रेपो रेट क्या होता है? रेपो रेट वो रेट है जिस रेट पे कमर्शियल बैंक उधार, जो कमर्शियल बैंक है उधार लेती है किससे? सेंट्रल बैंक से, उसको बोलते हैं रेपो रेट या बैंक रेट। लेकिन जब कभी-कभी कमर्शियल बैंक के पास सरप्लस पैसा होता है तो आरबीआई को उधार दे देता है, तो वो आरबीआई को जब उधार देता है तो जिस रेट पे कमर्शियल बैंक आरबीआई को उधार देता है, the rate at which commercial bank grant money और advance loan to Reserve Bank of India, the rate is called reverse repo rate. Why LIC and UTI are not terms at bank? क्यों हम लोग एलआईसी और यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया को हम लोग बैंक्स नहीं मानते? Because they are not taking chequeable deposit. ठीक है, चेकेबल डिपॉजिट कौन से होते हैं? जब हम लोग पैसा जमा करते हैं और फिर हम लोगों को जब जरूरत पड़ती है तो हम उसके लिए चेक इशू करके पैसे निकाल लेते हैं। लेकिन एलआईसी में कभी भी आप अगर पैसा जमा करते हो, ऑब्वियस आप लोगों का जरूर एलआईसी होगा या फिर आपके पेरेंट्स का, रिलेटिव्स का, तो उसमें हाँ आप लोग चेक देकर पैसे नहीं निकाल सकते। तो एलआईसी और यूटीआई में आप पैसे बैंक में जमा करके उसको चेकेबल डिपॉजिट में कन्वर्ट नहीं कर सकते।
Tenth question, match the following question series A को सीरीज बी से। आप मुझे बताओ क्लियरिंग हाउस फंक्शन किसका होता है, बताओ। करेक्ट, कौन किसका होता है? आरबीआई का। क्रेडिट क्रिएशन फंक्शन किसका है? क्रेडिट क्रिएशन है कमर्शियल बैंक का। क्रेडिट रेशनिंग क्या है क्लास? क्रेडिट रेशनिंग जो है वो है सिलेक्टिव मेथड ऑफ कंट्रोल, यानी कि क्वालिटेटिव मेजर्स। रीपर्चेज रेट क्या होता है? उसको बोलते हैं रेपो रेट। रेपो रेट को बोलते हैं रीपर्चेज रेट। ये क्वेश्चन मैंने डिस्कस किया हुआ है बहुत बार, आप जरा मुझे बता दो फटाफट कि एपीएस की वैल्यू क्या होगी ब्रेक इवन पॉइंट पे। तो ब्रेक इवन पॉइंट कौन सा पॉइंट होता है? जहां पे वाई सी के बराबर होता है और एस जीरो होता है। तो यहाँ पे एपीएस की वैल्यू होगी एस अपॉन वाई। तो अगर किसी भी न्यूमरेटर में जीरो आ गया तो आंसर क्या होगा? जीरो, क्योंकि ब्रेक इवन पॉइंट पे ध्यान रखना, ब्रेक इवन पॉइंट पे एपीसी वन होता है और एपीएस क्या होता है? जीरो। ब्रेक इवन पॉइंट पे वाई जो होता है वो सी के बराबर होता है और एस क्या होता है? जीरो के बराबर। Okay, question number twelve, which of the following facts is correct about MPC? तो कौन सा ऑप्शन जो है वो एमपीसी के लिए करेक्ट है? सबसे पहला, the value of MPC lies between zero to one, correct है बिल्कुल। MPC is MPC of poor people is more than the rich. जो गरीब लोगों के एमपीसी है वो ज़्यादा है, ऑब्वियस ज़्यादा है क्योंकि गरीब लोग जो एडिशनल इनकम कमाता है उसका ज़्यादा पोर्शन जो वो खर्च कर देता है। गरीब की इनकम ही कम होती है, अगर सैलरी ज़्यादा थोड़ी सी बढ़ भी गई, मान लो पंद्रह हज़ार कमाता है, पंद्रह से बीस हज़ार कमाने लगा, तो जो पाँच हज़ार की एक्स्ट्रा सैलरी है वो उसे बचा कम पाएगा, खर्च सारा कर देगा। तो इसीलिए पुअर लोगों का एमपीसी जो होता है हमेशा ज़्यादा होता है और अमीर लोगों का एमपीएस ज़्यादा होता है। अमीर लोग बचाते ज़्यादा है। अब वो मान लो बीस करोड़ कमा रहा था, इक्कीस करोड़ हो गया, तो वो खर्च नहीं करेगा, वो सारा सेव ही हो जाएगा। नेक्स्ट है MPC fall with successive increase income. जैसे जैसे इंसान की इनकम बढ़ती चली जाती है तो वो कंजप्शन कम और सेविंग जो है एडिशनल इनकम का ज़्यादा करता है, तो इनकी एमपीसी बाद में क्या हो जाता है, फॉल होता है। तो इसका मतलब है ऑल ऑफ दीज. अगर शुरू में एमपीसी एट जीरो पॉइंट एट है तो यानी अस्सी परसेंट कंजप्शन कर रहे हैं, फिर हम जीरो पॉइंट सेवन कर देंगे, जीरो पॉइंट सिक्स, कमाई बढ़ती चली जाएगी। तो मोटी रकम का, बड़ी रकम का एक कम परसेंट भी एक बहुत बड़ा रकम, रकम होता है कंजप्शन करने के लिए, ठीक है। थर्टीन क्वेश्चन, एक एक मिनट के अंदर बन जाएंगे क्लास। ये क्वेश्चन प्लीज प्रैक्टिस कर लेना, बाद में पछताना मत एग्जामिनेशन में अगर आ गया तो इसी पैटर्न का सवाल। If C is equal to 20 plus 0.8y and investment is 50, you have to calculate equilibrium level of income. आपको पता है जो y का फॉर्मूला वो क्या होता है, C plus I, consumption plus investment. तो कंजप्शन आपको दे रखा है प्लस इन्वेस्टमेंट कितना दिया 50 इज इक्वल टू वाई, तो ये आएगा 70। तो y minus y minus zero point eight y is equal to 70, तो zero point two y is equal to हो गया 70। तो आप अगर यहाँ पे निकालो वैल्यू y की तो 70 अपॉन 0.2, तो 350 आएगा। चेक कर लो, ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट है, 350। When plan saving is less than plan इन्वेस्टमेंट, अगर प्लान सेविंग जो है वो इन्वेस्टमेंट से कम है then national income is likely to fall. देखो जब भी आपका सेविंग जो है वो कम है और इन्वेस्टमेंट जो है वो ज़्यादा, अगर लोग इन्वेस्टमेंट ज़्यादा कर रहे हैं तो देश में इनकम जो है वो ज़्यादा बढ़ेगा। अगर मान लो कि मैं पैसा कमाता हूँ, उसे सेव करता हूँ, खर्च नहीं करता, तो अगर मैं खर्च करता तो उससे कुछ लोगों को इनकम मिलती, क्योंकि मैं कहीं ना कहीं तो खर्च करता ना, लेकिन मैं खर्च नहीं कर रहा, तो यानी कि इस सिचुएशन में जो इनकम मल्टीप्लाई होगा वो कम होगा। लेकिन अगर मैं इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ, खर्च कर रहा हूँ, तो वो किसी की इनकम बनेगी, तो सी ऑप्शन करेक्ट होगा। यहाँ पे नेशनल इनकम जो है वो क्या होगा, राइज होगा। When plan saving is less than plan investment, it indicate a situation of. Video pause करो और 15 क्वेश्चन मुझे बताओ और आप जरा कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ किन किन का आंसर आ गया। मैं देखता हूँ कितने स्टूडेंट्स आप लोग पढ़ रहे हो यहाँ पे जिनका आंसर आ रहा है। जरा कमेंट सेक्शन में फटाफट मुझे बता दो वीडियो पॉज करके कि किसका आंसर सही आ गया एबीसीडी में से, विदाउट एनी हेल्प। आप फटाफट जल्दी मुझे बताओ कि किसका आंसर आ गया। आंसर आगे होगा, मैं आपको समझा देता हूँ क्या है। When plan saving, देखो सेविंग जो है वो लेस है किससे, इन्वेस्टमेंट से, यानी इन्वेस्टमेंट ज़्यादा है सेविंग से। तो हम एक काम करते हैं, हम एक एक ऑप्शन को ट्राई करते हैं। जो पहला ऑप्शन है वो क्या है, ए डी इक्वल टू क्या होता है, C plus I, A S equal to क्या होता है, सी प्लस। मैंने देखो सिंपल लग दिया, ए डी की जगह C plus I, sign same लगा दिया और एस की जगह सी प्लस एस, ये सी सी कट गया, तो यहाँ पे एस जो है वो बड़ा है आई से, तो ये ऑप्शन जो है वो गलत हो गया। एक बार ये देखते हैं, बराबर वाला ऑप्शन तो कभी आएगा ही नहीं क्योंकि क्लास यहाँ पे दोनों बराबर है, यहाँ पे एस आई के बराबर होता है। It is greater than A S, तो ए डी का फॉर्मूला क्या होता है, सी प्लस एस, ए एस का फॉर्मूला क्या होता है, सॉरी ए डी का फॉर्मूला होता है सी प्लस आई और एस का फॉर्मूला हो सी प्लस एस। सी से कट गया, तो यहाँ पे आप देखोगे तो इन्वेस्टमेंट क्या है, ज़्यादा है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट है। यहाँ पे इन्वेस्टमेंट ज़्यादा है किससे, सेविंग से। Question number 16, which of the following is not the reason for deficient demand. Deficient demand होता क्या है क्लास, जहां पे लोग डिमांड कम करते हैं, सप्लाई ज्यादा है। तो इनमें से कौन सा डेफिशिएंट डिमांड का रीजन नहीं है, तो मैं आपको एक करके रीजन बता देता हूं। डेफिशिएंट डिमांड का सबसे पहला रीजन जो है decrease in private final consumption expenditure, decrease in government final consumption expenditure, decrease in investment expenditure. तो यानी कि ये जो दोनों है तो रीजन है। उसके बाद अगर टैक्सेस बढ़ेगा, टैक्स रेट बढ़ेगा तो लोग डिमांड कम करेंगे, ये ऑप्शन ठीक है। तो कौन सा नहीं है, ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि अगर हम इंपोर्ट कम करेंगे तो हम उस सामान को अपने देश से खरीदेंगे, तो उस, उस सामान की डिमांड जो है देश के अंदर बढ़ेगी। जबकि क्वेश्चन कह रहा है कि डेफिशिएंट डिमांड का रीजन कौन सा नहीं है, तो डी जो है वो एक्सेस डिमांड का रीजन है, ना कि डेफिशिएंट डिमांड का। Question number 17, during dash demand equilibrium is determined at a level less than full employment level. आप मुझे बताओ less than full employment level में क्या होता है, एक्सेस डिमांड होता है या डेफिशिएंट डिमांड होता है? ध्यान रखना less than full of employment में डेफिशिएंट डिमांड होता है। मैं आपको डायग्राम बना के शो करता हूं। ये एएस है, ये एडी है, ये इक्विलिब्रियम फुल एम्प्लॉयमेंट। अगर डिमांड कम होगा तो ये जो बनेगा लेस देन फुल एम्प्लॉयमेंट बनेगा, तो एडी डिमांड कम है तभी तो बन रहा है। और इस गैप को क्या बोलते हैं, डिफ्लेशनरी गैप। तो यानी कि ये हो गया किसका, डेफिशिएंट डिमांड का, यानी कि आंसर आएगा डेफिशिएंट, या आप डेफिशिएंट भी लिख सकते हो या डेफिशिएंट, वो एक ही बात है। एटीन क्वेश्चन, आप मुझे बताओ कैश रिजर्व रेशियो होता क्या है? इनिशियल डिपॉजिट का एक फिक्स परसेंट जो कमर्शियल बैंक आरबीआई के पास जमा कराता है, a fix percent of every initial deposit that a commercial bank has to deposit with RBI is called cash reserve ratio. और इनिशियल डिपॉजिट का एक फिक्स परसेंट उन्हें अपने पास रखना पड़ता है, इसको बोलते हैं SLR, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो। अगर आप सौ रुपये बैंक में जमा करते हो तो बैंक का काम क्या होता है, उसे किसी और को लोन दे देना, लेकिन कभी भी बैंक आपके हंड्रेड रुपीज़ को लोन नहीं दे सकता। उसे एक रेशियो सीआरआर मेंटेन करना पड़ता है, एक रेशियो एसएलआर मेंटेन करना पड़ता है, दोनों को मिला के क्या बोलते हैं, लीगल रिजर्व रेशियो। तो ये मान लो आपका चौबीस परसेंट के आसपास है, यह है चार परसेंट, तो अट्ठाईस रुपये बैंक जो है वो किसी को लोन नहीं दे सकता, बाकी अमाउंट वो लोन दे सकता है। ऐसा इसलिए कि कल को अगर वो पैसे डूब गए तो कम से कम बैंक के पास ट्वेंटी एट रुपीज़ तो है हर एक डिपॉजिटर के, ताकि वो उनकी पेमेंट कर सके क्लास जो पैसा डूब गया है। समझ रहे हो बात को? तो सारा पैसा लोन दोगे और लोन वाला लेके भाग गया तो आप किसको ब्लेम करोगे, फिर आप पब्लिक को पैसा कैसे दोगे? इसीलिए कुछ ना कुछ आपको अपने पास रोकना होता है, कुछ आरबीआई के पास रोकना होता है, इसको बोलते हैं लीगल रिजर्व रेशियो। और जो आरबीआई के पास रखना होता है उसको बोलते हैं सीआरआर, और जो अपने पास रखना होता है लिक्विड फॉर्म में, यानी कि कैश में, गोल्ड में या गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में, तो उसको बोलते हैं SLR, statutory liquidity ratio. Eleven question आपको बताना ट्रू या false. To correct deflationary gap, deflationary gap control करने के लिए मनी सप्लाई को डिक्रीज किया जाता है, ये स्टेटमेंट क्लास बताओ सही है या गलत है। डिफ्लेशनरी गैप को कंट्रोल करने के लिए मनी सप्लाई को बढ़ाएंगे। डिफ्लेशनरी गैप कब होता है? डेफिशिएंट डिमांड की वजह से। मंदी है, लोग डिमांड नहीं कर रहे, मनी सप्लाई कम कर दोगे तो लोगों के हाथ में पैसा और कम पहुंचेगा, और कम डिमांड करेंगे, क्राइसिस आ जाएगा इकोनॉमी में। तो इस सिचुएशन को ठीक करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, मनी सप्लाई को लिबरलाइज करते हैं, ना कि डिक्रीज करते हैं। Twenty question, change in government spending is a part of government spending जो अगर चेंज हो रहा है यानी सरकार अपना खर्चा कम ज़्यादा कर रही है तो बताओ किसके अंदर आता है, मॉनेटरी पॉलिसी या फिस्कल पॉलिसी या दोनों में से या किसी में से नहीं। तो इसका सही आंसर है class fiscal policy. Fiscal policy government की पॉलिसी होती है, इसके अंदर दो कंपोनेंट आता है, गवर्नमेंट टैक्सेशन पॉलिसी और government expenditure on public welfare work, जिसको हम लोग बोलते हैं गवर्नमेंट स्पेंडिंग। तो ट्वेंटी का क्वेश्चन नंबर बी जो है वो करेक्ट है। मैनेज फ्लोटिंग, इसका एक और नाम भी होता है डर्टी फ्लोटिंग। ये होता क्या है क्लास में समझाता हूँ आपको। जब हमारी करेंसी बहुत ज़्यादा डेप्रिशिएट हो रही है, पहले बीस रुपए का डॉलर, फिर तीस रुपए का डॉलर, फिर पचास रुपए का डॉलर, फिर साठ रुपए का डॉलर, फिर सत्तर रुपए का डॉलर, तो आरबीआई को लगता है तो करेंसी बहुत ज़्यादा कम हो रही है, तो आरबीआई इस फॉरेन करेंसी की सप्लाई को इंटरनेशनल मनी मार्केट में बढ़ा देता है, जिसकी वजह से यहाँ पे रेट जो है वो स्टैब्लिश हो जाता है। क्योंकि आप सबको पता होना चाहिए फॉरेन एक्सचेंज के अंदर हम लोग पढ़ते हैं, अगर फॉरेन करेंसी की सप्लाई बढ़ा दें तो रेट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा और डिजायर लिमिट के अंदर रहेगा। तो प्लीज़ अपनी किताब से देख के इसका अच्छा सा डेफिनेशन जो याद कर लेना। अगर आप बोलोगे तो मैं आपको यहाँ पे लिख के दे दूंगा। क्लियर है? अगर आप कमेंट्स में बोलते हो आपको नहीं समझ आ रहा, बहुत इंपॉर्टेंट है, तो मैं क्लास आपको लिख के दे दूंगा, बट अभी के लिए आप इसको समझा दिया मैंने, उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा। 22 क्वेश्चन आपको मैच करना है, चलो फटाफट जरा आप खुद मैच कर दो, फिर मैं बताता हूँ क्या होगा इसका। बताओ क्लास, कैपिटल रिसीट क्या होता है, नॉन टैक्स रिसीट कौन सा होता है, बजट का क्वेश्चन है तो उम्मीद है कि आप बता दोगे। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जो है वो कौन सा बताओ, सब्सिडीज। कैपिटल एक्सपेंडिचर कौन सा कौन सा है, बिल्डिंग बनाना। नॉन टैक्स रिसीट कौन सा है, फीस फाइन पेनल्टी। और कैपिटल रिसीट कौन सा है, बोरोइंग। कैपिटल रिसीट के तीन कंपोनेंट होते हैं, रिकवरी ऑफ लोन, डिसइन्वेस्टमेंट और borrowings. Question number 23, state the following statements true और फॉल्स। आपको बताना है स्टेटमेंट ट्रू और फॉल्स है। GST is a destination based tax, बिल्कुल ट्रू है, ध्यान रखना। जीएसटी कैसा टैक्स होता है, डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स होता है। और बताओ जरा इनडायरेक्ट है डायरेक्ट है, कमेंट सेक्शन में बता दो जीएसटी जो है इनडायरेक्ट है डायरेक्ट है, पहली बात। दूसरी बात, जीएसटी इंडिया में इंप्लीमेंट कब हुआ, ये आपको बताना है कि जीएसटी इंडिया में इंप्लीमेंट कब हुआ, डेट बताना है। गवर्नमेंट तो पता है आपको मोदी जी की है, लेकिन आपको बताना है कमेंट सेक्शन में कि इंप्लीमेंट जो हुआ ये कब हुआ जीएसटी। देखते हैं किस किस को जीएसटी की इंप्लीमेंटेशन की डेट याद है। और ये डायरेक्ट टैक्स है इनडायरेक्ट टैक्स, वैसे तो मैं बता दूं आपको इनडायरेक्ट टैक्स है, आप बस मुझे बता दो डेट क्या है इंप्लीमेंटेशन का, क्या पता एग्जामिनेशन पूछ ले। Goods sold to Madhya Pradesh from Tripura, Tripura अलग स्टेट है, मध्य प्रदेश अलग स्टेट है, तो जब स्टेट होता है तो उसको बोलते हैं इंटर स्टेट। जब स्टेट चेंज होता है तो क्या बोलते हैं, इंटर स्टेट। और इंटर स्टेट के लिए लगता है आईजीएसटी। आईजीएसटी क्या होता है, integrated goods and service tax. अगर आप एक ही स्टेट के अंदर सेल करते हो तब लगता है इक्वल रेट सीजीएसटी और एसजीएसटी। सीजीएसटी मतलब क्या होता है, central goods and service tax, और एसजीएसटी क्या होता है, state goods and service tax. 25 question, which formula यानी कि what is the formula of fiscal deficit. बताओ क्या होता है fiscal deficit, total expenditure minus revenue receipt और minus capital receipt excluding borrowings. इसके अलावा अगर आप budget deficit plus borrowings and other liability ये फॉर्मूला लगाओगे तब भी ये क्या होता है, फिस्कल डेफिसिट का फॉर्मूला होता है, budgetary deficit plus borrowings and other liability. ध्यान रखना क्या होता है fiscal deficit formula, budgetary deficit plus borrowings and other liability आता है फिस्कल डेफिसिट। क्लियर है? तो ये दोनों में से कोई भी फॉर्मूला आप लिख सकते हो। एग्जामिनेशन में टी मत लिखना, टोटल एक्सपेंडिचर पूरा लिखना, सिमिलरली टी आर नहीं, टोटल रेवेन्यू लिखना। State the following true और फॉल्स, आपको बताना है ट्रू या फॉल्स है। Tax payment to the government do not provide any direct benefit to tax payer. अगर मैं सरकार को अपनी इनकम पे टैक्स देता हूं तो मुझे पर्सनली कोई बेनिफिट नहीं मिलता है। क्या सही बात है या गलत है? बताओ, जो लोग टैक्स पे करते हो तो क्या सरकार आपको कुछ खास बेनिफिट देती है? बिल्कुल नहीं। तो ये स्टेटमेंट जो है बिल्कुल ट्रू है। अगर मैं टैक्स देता हूं तो मैं सरकार को ये नहीं कह सकता कि मेरे घर के आगे जो है वो सड़क अच्छी हो या एनवायरनमेंट अच्छा हो मेरा, अब मैं नहीं कह सकता, इसलिए मेरे को कोई खास बेनिफिट इसको इसमें नहीं मिलता है।
27 question, if the budgetary deficit of the government is 25,000 and borrowings and other liabilities 7,000, how much will be the fiscal deficit? चलो फटाफट मुझे बताओ, अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले फॉर्मूला बताया था, fiscal deficit is equal to budgetary deficit plus borrowings and other liabilities. तो बजटरी डेफिसिट कितना दे रखा है आपको, वो दिया हुआ है आपको 25,000 और plus borrowings and other liability जो है वो आपको दे रखा है 7,000, तो ये कितना आएगा 32,000। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका करेक्ट है। यहाँ पे प्लीज 7,000 मत लिखना, ये बोरोइंग्स एंड अदर लायबिलिटी है, फिस्कल डेफिसिट नहीं है। ट्वेंटी एट, 28 में दिमाग लगेगा, जरा फटाफट बता दो। Rupee is said to be dash if पहले एक डॉलर जो है वो 55 रुपए में मिलता था, अब एक डॉलर 60 रुपए में मिलता है। अच्छी बात है, खराब बात है? बिल्कुल खराब बात है, क्योंकि हमारी करेंसी कमजोर हो गई। पहले एक डॉलर को खींच के लाने के लिए 55 सिंगल, अ, एक एक के सिक्के जाते थे, अब हमें 60 रुपए देने पड़ रहे हैं यहाँ पे। तो ये इसका मतलब क्या है, rupee is said to be depreciated, answer होगा depreciated. A change in one dollar is, uh, to 1 pound, class pound है यूके की करेंसी, डॉलर है यूएस, तो यहाँ पे 1.5 जो है वो आपको डॉलर मिलता था एक यूके पाउंड में, अब आपको कितना मिल रहा है, 2 मिल रहा है, यानी कि it represent that UK pound is, pound जो है वो ताकतवर हो गया, क्योंकि पहले आप एक पाउंड देकर डेढ़ डॉलर लेके आते थे, अब आपको दो डॉलर मिल रहा है उसी पाउंड से, यानी कि यूके पाउंड इज एप्रिशिएटिंग। और यूएस डॉलर के लिए पूछता तो US dollar is depreciating. 30 question, mention the two reason for the peop-, for the people to acquire foreign exchange. अरे आपको फॉरेन करेंसी क्यों चाहिए, फॉरेन करेंसी डिमांड क्यों करते हो? फॉर इंपोर्ट, ताकि आप बाहर से गुड्स एंड सर्विसेज को इंपोर्ट कर सको। और फॉर फॉरेन टूर, अगर आप फॉरेन टूर लेना चाहते हो, आप घूमना चाहते हो विदेश में, तो भी आपको क्या चाहिए, फॉरेन करेंसी की रिक्वायरमेंट होगी। इसके अलावा अगर आप बाहर देश में इन्वेस्ट करना चाहते हो, इंटरनेशनल डेट की पेमेंट करना चाहते हो, इंटरेस्ट की पेमेंट करना चाहते हो, बाहर देश में कोई प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हो, या फिर आप चाहते हो कि बाहर देश में कोई डोनेशन दे, चैरिटी दे, तो आपको फॉरेन करेंसी की जरूरत पड़ेगी। There is a dash relationship in foreign exchange rate and demand for foreign exchange. Foreign exchange rate में और डिमांड फॉर फॉरेन एक्सचेंज में रिलेशनशिप कैसा होता है? Inverse relationship. क्यों? फॉरेन एक्सचेंज रेट जैसे जैसे बढ़ेगा, फॉरेन करेंसी की जो डिमांड होगी वो कम होती चली जाएगी। So there is a inverse, there is an inverse relationship, यानी कि इनवर्स लिख सकते हो, नेगेटिव लिख सकते हो, ठीक है, इनडायरेक्ट रिलेशनशिप लिख सकते हो, किस किस के बीच में, फॉरेन एक्सचेंज रेट में और डिमांड फॉर फॉरेन एक्सचेंज में। 32 क्वेश्चन क्लास क्लोज करने वाले हैं हम लोग, काफी जल्दी हम लोगों ने सारे क्वेश्चन बना लिए। उम्मीद करता हूँ समझ में आएगा क्लास। वीडियो प्लीज लाइक कर देना अगर आप चाहते हो कि मैं आप लोगों के लिए ऐसी और ज्यादा वीडियो बनाते रहूँ, इतनी मेहनत मैं करता हूँ आप लोगों के लिए, एक लाइक तो क्लास आपका बनता है अगर समझ में आ रहा है। शेयर करना मत भूलना इसको सारे दोस्तों के साथ। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज बेल आइकन दबा के सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को एंड तक देखना, और ऐसी ही मैं कई सारी वीडियो इकोनॉमिक्स और बिजनेस स्टडीज के ऊपर बनाऊंगा जो आपके लिए एग्जामिनेशन में काफी हेल्पफुल होगा। ओके चलो 32 पढ़ लिया आपने, जरा पढ़ के देखो क्या लिखा है।
Where you record the following transactions in balance of payment, shipping services by an Indian company to a foreign company. एक इंडियन कंपनी है जो बाहर देश की कंपनी को शिपिंग सर्विसेज देती है। शिपिंग सर्विस समझते हो ना, जहाज से जो सामान जाता आता है उसकी सर्विसेज। तो ये चीज़ सबसे पहली बात सर्विस है, और सर्विस कहाँ पे आता है, करंट अकाउंट में। और क्योंकि शिपिंग सर्विस देने से पैसा आएगा तो ये क्रेडिट आइटम है, यानी कि इसको क्या बोलते हैं, प्लस आइटम। ये करंट अकाउंट में किस साइड रिकॉर्ड होगा, credit side. 33 question, autonomous item are known as the below the line item. Autonomous और अकोमोडेटिंग ट्रांजैक्शन का पता होना चाहिए आपको। बैलेंस ऑफ पेमेंट को मैच करने के लिए जो ट्रांजैक्शन रखते हैं हम लोग उसको बोलते हैं एकोमोडेटिंग ट्रांजैक्शन। साल भर में प्रॉफिट मोटिव के लिए हम जो भी ट्रांजैक्शन यूज करते हैं, जैसे जापान से मशीनरी एफडीआई करी या एफडीआई किया या कुछ भी सामान खरीदा बेचा, प्रॉफिट मोटिव साल भर में वो सारा का सारा आता है क्लास ऑटोनोमस ट्रांजैक्शन के लिए, और इनको अबव द लाइन आइटम बोलते हैं। लेकिन यहाँ पे उल्टा लिखा है बिलो द लाइन आइटम, तो स्टेटमेंट क्या है क्लास, ये फॉल है। चलो 34 देखो, इसके बेसिस पे डिफरेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आपको बताया हुआ है कि ऑटोनोमस और एकोमोडेटिंग डिफरेंस प्लीज पढ़ लेना। 34 में लिखा है dash dash transactions are undertaken to cover the deficit और surplus in autonomous transaction. Autonomous transaction में अगर कोई सरप्लस है या कोई डेफिसिट है तो उसको कवर किससे करते हैं, एकोमोडेटिंग ट्रांजैक्शन से, और बेसिकली वो कैपिटल नेचर में होता है। तो सही आंसर है इसका 34 एकोमोडेटिंग ट्रांजैक्शन, बेस्ट ऑप्शन है option number C. 35 foreign exchange transaction depend on other foreign exchange transaction. एक फॉरेन एक्सचेंज ट्रांजैक्शन जो दूसरे पे डिपेंड होता है उसको बोलते हैं ऑटोनोमस ट्रांजैक्शन या एकोमोडेटिंग। बताओ फटाफट कौन सा ट्रांजैक्शन होता है क्लास। देखो जो ऑटोनोमस ट्रांजैक्शन है वो होता है इंडिपेंडेंट इन नेचर, और जो एकोमोडेटिंग ट्रांजैक्शन होता है वो होता है डिपेंडेंट इन नेचर। तो यहाँ पे जो डिपेंडेंट इन नेचर है वो कौन सा होता है, एकोमोडेटिंग ट्रांजैक्शन, यानी कि जो बैलेंस करने के लिए ट्रांजैक्शन होता है वो। तो 35 का ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट है। कमेंट सेक्शन में जरूर बताना दोस्त कितने मार्क्स आए, इसमें कोई शर्माने वाली बात नहीं है, जितने मार्क्स आए आपकी मेहनत के हैं उसे डिस्क्लोज करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। प्लीज मुझे बताना और कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि ऐसी वीडियो आपको अच्छी लगती है कि नहीं, कितना मैं आप लोगों के लिए सही जा रहा हूँ, मेहनत कर रहा हूँ नहीं कर रहा। प्लीज जरूर मेरा उत्साह बढ़ाएं बता के, लाइक करें ताकि मुझे भी समझ आए कि मेरा मेहनत जो है वो बेकार तो नहीं जा रहा कहीं। 36 क्वेश्चन देखो दोस्त, in case of surplus budget, आपको पता होना चाहिए बजट में जब सर, जब कंट्री में इन्फ्लेशन चल रहा होता है, लोग ज़्यादा डिमांड कर रहे हैं, क्यों, पैसा ज़्यादा है, तो सरकार उस समय रेवेन्यू बढ़ाने की सोचती है अपनी, इसको बनाते हैं सरप्लस बजट। और कंट्री में अगर मंदी चल रही है, डिफ्लेशन है, लोगों के पास पैसा नहीं है, तो सरकार चाहती है कि सरकार अपने खर्चे बढ़ा दे, कमाई कम करे, तो उसको बोलते हैं डेफिसिट बजट। तो सरप्लस बजट कब बनता है क्लास, जब कंट्री में क्या होता है, सिचुएशन इन्फ्लेशन। तो सही आंसर होगा इसका in case of inflation. 37 question, आपको बताना है कि फाइनल गुड्स और इंटरमीडिएट गुड्स के में गुड्स में डिफरेंस क्या होता है। जो फाइनल गुड्स है क्लास वो रेडी टू यूज है, जबकि intermediate goods ready to use नहीं है। बट क्वेश्चन में ना एक बेसिस बता दिया आपको कि सिर्फ वैल्यू एडिशन के बेसिस पे बताना है, ये नहीं कि आप मीनिंग वगैरह लिख के आ रहे हो। तो मैं आपको बता दूं कि वैल्यू एडिशन फाइनल गुड्स में नहीं होता, जबकि इंटरमीडिएट गुड्स में होता है। क्यों? क्योंकि फाइनल गुड्स जो है वो रेडी टू यूज है, आप बिल्कुल बना के तैयार कर चुके हो, कुछ भी उसमें वैल्यू ऐड नहीं करना, जबकि इंटरमीडिएट गुड्स में वैल्यू ऐड करना है। दोस्तों अभी इस समय आप जितने भी लोग मेरी वीडियो देख रहे हो, एक क्वेश्चन का आंसर हर कोई देगा आप में से, हर कोई मतलब हर कोई। देखते हैं किस किस को ये क्वेश्चन आता है। बिना, बिना क्लास किसी और का आंसर देखे आपने खुद का आंसर देना है। अगर मैं अपने घर के लिए एक एसी खरीदता हूँ, घर के लिए, तो इस एसी को क्या बोलते हैं क्लास? फाइनल गुड्स, क्योंकि मैंने इसे अपने घर के लिए खरीदा है। लेकिन अगर मान लो मेरा कोचिंग इंस्टीट्यूट है या मेरा कोई व्यापार है, कोई फैक्ट्री इंडस्ट्री है, अगर मैं उसके लिए 10 एसी खरीदता हूं तो ये जो 10 एसी मैंने खरीदी है ये किस टाइप का गुड्स होगा आप मुझे बताओगे? यहाँ पे फाइनल गुड्स होगा या वो क्लास गुड्स होगा, फाइनल गुड्स होगा या इंटरमीडिएट गुड्स होगा, ये आपको मुझे बताना है ऑप्शन में। देखते हैं कौन-कौन आप में से करेक्ट आंसर देता है। प्लीज कमेंट हर कोई करना, मैं देखना चाहता हूं कि कौन-कौन आप में से इसको सही बताता है। 38 क्वेश्चन देखते हैं, which is not the instrument of money monetary policy. आपको पता होना चाहिए मॉनेटरी पॉलिसी एक ऐसी पॉलिसी है जहां Reserve Bank of India inflation और डिफ्लेशन को कंट्रोल करता है। इसके अंदर था bank rate, C R R, S L R, open market operation, marginal requirement, moral suasion, credit rationing. तो इसके अंदर क्या नहीं आता है वो है गवर्नमेंट स्पेंडिंग। अभी तो थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि गवर्नमेंट स्पेंडिंग जो है वो फिस्कल पॉलिसी के अंदर आता है, वहां पे गवर्नमेंट डिसाइड करती है कैसे इन्फ्लेशन डिफ्लेशन को कंट्रोल करना है। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर 39 चेक करो। Sale of old car is included in national income. Class क्या सेकंड हैंड गुड्स को नेशनल इनकम में रिकॉर्ड करते हैं? बिल्कुल नहीं करते, तो स्टेटमेंट फॉल्स है। Sale of old car is include, दी क्या है क्लास? फॉल्स है, आप सेल ऑफ ओल्ड कार को नेशनल इनकम में रिकॉर्ड नहीं करते। 40 और लास्ट क्वेश्चन कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कितने मार्क्स आए आपके। हिट लाइक बटन और इसको शेयर जरूर कर देना अपने सारे दोस्तों के साथ, और सब्सक्राइब करना चैनल को अगर आपने नहीं किया है। उम्मीद करता हूँ मैचिंग हो गई होगी आप तक। एमसी, एमपीसी का फॉर्मूला क्या होता है? 1 माइनस एमपीएस, इसे ठीक करना, एमपीएस है, MPC 1 minus MPS, MPS 1 minus MPC. APC का मुझे बताओ आप कौन सा होगा? एपीसी कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता या एपीसी कभी एक से बड़ा नहीं हो सकता। क्लास देखो एपीसी कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता और एपीएस कभी भी एक से बड़ा नहीं हो सकता। क्यों? मैंने वैल्यू वाले वीडियो में सबकी वैल्यू बता रखी है, प्लीज जरूर देख लेना। उसमें एपीसी एपीएस की वैल्यू वाली जो वीडियो है वो जाके चैनल पे जरूर देख लेना। एपीएस जो है अगर एक से बड़ा हो गया मान लो तो एपीसी माइनस में हो जाएगा और एपीसी कभी भी माइनस में नहीं होता। ओके, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। Thank you very much, bye bye. Like कर देना और शेयर कर देना। नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे।